ब्रह्मांड में आपका स्वागत है, जहां सितारे पैदा होते हैं, शानदार जीवन जीते हैं और फिर हमारी तरह उन्हें भी अंत का सामना करना पड़ता है। लेकिन हमारे विपरीत तारों का एक जीवन चक्र होता है जो लाखों, यहां तक कि अरबों वर्षों तक चलता है। आइए शुरुआत से शुरू करें। प्रत्येक तारे का जन्मस्थान। यह एक नीहारिका है। इसे धूल और गैस से बना एक विशाल बादल समझें। यहां से बाहर अंतरिक्ष की ठंडी खामोशी में ये गैसें एक साथ आना शुरू हो जाती हैं, एक बल द्वारा खींची जाती हैं जिसे हम सभी जानते हैं, गुरुत्वाकर्षण। जैसे जैसे गैस आपस में चिपकती है, यह और अधिक गर्म होने लगती है। यह एक गुब्बारे को तब तक निचोड़ने जैसा है जब तक कि वह इतना सख्त और गर्म न हो जाए कि चिंगारी भड़क उठे, और उस चिंगारी को परमाणु संलयन कहा जाता है। बूम! यह एक बिल्कुल नए तारे के जन्म का प्रतीक है जिसे प्रोटोस्टार कहा जाता है।
अब हमारा प्रोटोस्टार बड़ा हो गया है। यह मुख्य अनुक्रम में शामिल हो गया है, जहां यह अपना अधिकांश जीवन चमकते हुए बिताता है। उदाहरण के लिए हमारे सूर्य को लें। यह अभी अपने चरम पर है। इसके मूल में स्थिर और लगातार जलती हुई हाइड्रोजन है। तारे मुख्य अनुक्रम में अरबों वर्षों तक लटके रह सकते हैं। उनके लिए यह जीवन का शांत हिस्सा है, जहां सब कुछ संतुलित है। लेकिन सभी सितारे एक जैसे नहीं होते। बड़े विशाल तारे अपना ईंधन तेजी से जलाते हैं, छोटा लेकिन गहन जीवन जीते हैं। छोटे तारे जैसे लाल बौने सैकड़ों अरब वर्षों तक जीवित रहते हैं, धीरे धीरे जलते रहते हैं। मजेदार तथ्य, एक लाल बौना तारा ब्रह्मांड की वर्तमान आयु से अधिक समय तक जीवित रह सकता है। पूरे ब्रह्मांड को जीवित रहने की कल्पना करें। लाखों या अरबों वर्षों के बाद किसी तारे का हाइड्रोजन ईंधन खत्म होने लगता है। इसके बिना चीजें जंगली हो जाती हैं। तारा फैलना शुरू कर देता है और एक विशाल तारा में बदल जाता है। यदि यह हमारे सूर्य जैसा है तो एक लाल दानव तारा, या यदि यह एक विशाल तारा है तो एक महादानव तारा बन जाता है। इस चरण में ऐसा लगता है जैसे तारा जीवित रहने के लिए संघर्ष कर रहा है। गैसों की विभिन्न परतों के माध्यम से जलता रहता है। विशाल तारों के लिए यह बहुत कठिन समय है। कोर सिकुड़ जाता है, गर्म हो जाता है और यहां तक कि लोहे जैसे भारी तत्व भी जलने लग सकते हैं। लेकिन चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, किसी तारे का ईंधन हमेशा के लिए नहीं रहता। अब ग्रैंड फिनाले आ गया है। जब कोई विशाल तारा खुद को बनाए नहीं रख पाता तो वह एक विशाल विस्फोट में फट जाता है, जिसे सुपरनोवा कहा जाता है। कल्पना कीजिए कि एक साथ दस लाख अरब परमाणु बम फट रहे हैं।
सुपरनोवा इतने चमकीले होते हैं कि वे थोड़े समय के लिए पूरी आकाश गंगाओं को मात दे सकते हैं। यह विस्फोट पूरे अंतरिक्ष में तत्वों को बिखेर देता है, ऐसे तत्व जो बाद में ग्रहों का निर्माण करेंगे और यहाँ तक कि जीवन भी। और इसे समझें, वे तत्व हमारे अंदर हैं। आपके खून में आयरन, आपकी हड्डियों में कैल्शियम, ये सब उन सितारों से है जो अरबों साल पहले फट गए थे। हाँ, हम सब स्टारडस्ट से बने हैं। हमारे सूर्य जैसे सितारों के लिए अंत थोड़ा नरम होता है। सुपरनोवा के बजाय वे एक ग्रहीय निहारिका में बदल जाते हैं। जैसे ही तारा अपनी बाहरी परतों को त्यागता है, गैस का एक चमकता हुआ खोल पीछे छूट जाता है। केंद्र में जो बचा है वह एक सफेद बौना है, एक छोटा घना कोर जो धीरे धीरे अरबों वर्षों में लुप्त हो जाता है। लेकिन सबसे बड़े सितारों के लिए अंत अजनबी भी हो सकता है। कभी कभी एक सुपरनोवा एक न्यूट्रॉन तारे को पीछे छोड़ देता है, एक छोटी, अविश्वसनीय रूप से घनी वस्तु। न्यूट्रॉन तारे के मात्र एक चम्मच का वजन एक अरब टन से भी अधिक होता है। कुछ न्यूट्रॉन तारे इतनी तेजी से घूमते हैं कि वे ब्रह्मांडीय प्रकाश स्तंभों की तरह प्रकाश की किरणें छोड़ते हैं। इन्हें पल्सर कहा जाता है और ये अंतरिक्ष की कुछ सबसे अजीब वस्तुएं हैं। फिर ब्लैक होल हैं। यदि तारा काफी विशाल होता तो वह एक ब्लैक होल में ढह जाता है, एक ऐसा स्थान जहां गुरुत्वाकर्षण इतना तीव्र होता है कि प्रकाश भी बच नहीं सकता है। यह गुमनामी के लिए एक तरफा टिकट की तरह है और इसलिए तारों का जीवन चक्र केवल इन ब्रह्मांडीय दिग्गजों के जन्म और मृत्यु के बारे में नहीं है। तारे अपने आसपास की हर चीज को जीवन देते हैं, ग्रहों, महासागरों और यहां तक कि जीवन के लिए आवश्यक सामग्रियों को बिखेरते हैं। अगली बार जब आप तारों को देखें तो याद रखें, आप आकाश में हमारे पूर्वजों को देख रहे हैं, जिन्होंने हम सब कुछ देखने में मदद की, जिसमें हम भी शामिल हैं। सितारों के जीवन चक्र की इस यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। याद रखें, प्रत्येक तारे की एक कहानी होती है और उन्हें समझने से हम ब्रह्मांड में अपने स्थान के बारे में थोड़ा और समझ पाते हैं। लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक ब्रह्मांडीय रोमांचों के लिए हमसे जुड़ें।